नमस्कार दोस्तों, IndianMoney.com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है Fayaz. क्रेडिट कार्ड को बेचने के लिए बैंक्स कितनी मेहनत करते हैं ये तो आप और मैं जानते ही हैं। आपको दिन में कम से कम एक कॉल जरूर आता होगा किसी ना किसी बैंक से ये कहते हुए कि सर मैं फलाना ढिमकाना बैंक से बोल रही हूँ, प्लीज आप ये क्रेडिट कार्ड लेना चाहेंगे क्या? और ज्यादातर केसेस में हम लोग उस क्रेडिट कार्ड के एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देते हैं। कई बार हम लोग हाँ भी बोल देते हैं और जब हम लोग अप्लाई करने जाते हैं क्रेडिट कार्ड को लेने के लिए तब हमारे क्रेडिट कार्ड के जो पूरी एप्लीकेशन की प्रोसेस होती है वो कंप्लीटली रिजेक्ट हो जाती है। ऐसा क्यों हो जाता है? बैंक्स इतना एक्सटेंसिवली बेचने की कोशिश कर रहे हैं, उसके बावजूद बैंक भला आपके क्रेडिट कार्ड के एप्लीकेशन को रिजेक्ट क्यों करना चाहेगी? इसके पांच बड़े कारण हैं और आज का वीडियो इसी टॉपिक पर है। आज मैं आपको बताऊंगा कौन-कौन से ऐसे कारण होते हैं जिसकी वजह से आपका क्रेडिट कार्ड का एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाता है और आपको शायद इससे थोड़ा सा पर्सपेक्टिव मिलेगा, समझ में आएगा कि आपको कौन सी कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए ताकि आपका क्रेडिट कार्ड का जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट ना हो। तो चलिए बिना किसी देरी के सीधा पॉइंट पर आते हैं। सबसे पहले रीजन होता है कि आपका करियर स्टेबिलिटी अगर है कि नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक ऐसे इंसान हैं जो कदम कदम पे अपने करियर में स्विच करते हैं, आप तीन महीने में, छह महीने में स्विच कर रहे हैं, यहाँ पर आठ महीने में, साल भर में आप स्विच कर रहे हैं, नई जॉब में जा रहे हैं, तो यहाँ एक तरफ भले ही आपकी सैलरी बढ़ रही है, आपकी सैलरी बीस से पच्चीस से तीस से पैंतीस से चालीस पचास तक भी पहुंच रही है, लेकिन दूसरी ओर आपका जो क्रेडिट वर्दीनेस है, आपकी जो क्रेडिबिलिटी है, वो धीरे धीरे कम हो रही है। कल को जब आप किसी बैंक में लोन के लिए अप्लाई करने जाएंगे या फिर आप क्रेडिट कार्ड के लिए ही अप्लाई करने जाएंगे तो कोई भी बैंक या कोई भी ऐसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन आपके ऊपर भरोसा नहीं करेगी। वो बोलेगी यार ये बंदा थोड़ा करियर में स्टेबल नहीं है, ये कदम कदम पे स्विच करते हैं, तो ऐसे इंसान के ऊपर ट्रस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है। क्या पता कल को ये बेरोजगार हो जाए तो, तो फिर हमारे क्रेडिट कार्ड का जो लोन है उसको एप्लीकेशन को मतलब भरेगा कौन क्रेडिट कार्ड के लोन को। तो ये सोच के बैंक्स कई बार आपके क्रेडिट कार्ड के एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देती है। अगला होता है आपका लो क्रेडिट स्कोर। हम लोग स्कूल कॉलेज में बड़ा चौड़े होके घूमते हैं, बोलते हैं कि हमारे स्कूल कॉलेज के मार्क्स हमारे फ्यूचर को डिसाइड नहीं करेंगे और हम लोग इस चक्कर में थोड़ा बहुत पढ़ते भी नहीं है, वो चलता है। लेकिन आपका क्रेडिट स्कोर जो है वो जरूर आपके फ्यूचर को डिसाइड करने में काफी अहम भूमिका निभाता है, क्योंकि अगर आपका क्रेडिट स्कोर कम होगा तो आपका जो लोन एप्लीकेशन है या फिर आपका जो क्रेडिट कार्ड का एप्लीकेशन है वो सर्टेनली रिजेक्ट हो जाएगा। ये तो हम सभी को पता है कि क्रेडिट स्कोर तीन सौ से लेकर नौ सौ के बीच में होता है और आमतौर पर ऐसा माना जाता है कि सात सौ से ऊपर का स्कोर एक अच्छा स्कोर है और सात सौ से ऊपर अगर आपका स्कोर है तो बहुत अच्छे चांसेस होते हैं आपके लोन या आपके क्रेडिट कार्ड के एप्लीकेशन के अप्रूव होने के। अगर आपके स्कोर इससे कम है तो फिर आपके लोन एप्लीकेशन अप्रूव नहीं होंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बनाऊं कि कैसे आप अपना क्रेडिट स्कोर को बढ़ा सकें, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में आके बता सकते हैं, हम बहुत जल्द इसके ऊपर एक वीडियो लेकर जरूर आएंगे। अगला होता है मल्टीपल इंक्वायरीज। देखिए कैसा होता है कि हम लोग जब क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने की हमारी जरूरत आन पड़ती है तो हम लोग कई बार एक्साइटेड होकर अलग अलग बैंक्स में जाके अप्लाई करते हैं कि हाँ भाई एबीसी बैंक में भी ले लो, एक्सवाईजेड बैंक में भी ले लो, पीक्यूआर बैंक में भी ले लो।
जिस बैंक से अप्रूव हो जाए उस बैंक से हम लोग क्रेडिट कार्ड ले लेंगे। ऐसा हम लोगों को लगता है कि हमारी मानसिक स्थिति ऐसी होती है जो हमें लगता है सही भी है, जहां से पहले अप्रूवल आ जाए वो क्रेडिट कार्ड हम ले लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि अलग-अलग बैंक, आप जितने ज्यादा बैंक्स में जाके अप्लाई करेंगे उतने सारे बैंक्स आपके क्रेडिट स्कोर को चेक करेंगे, आपके क्रेडिट स्कोर की इंक्वायरी करेंगे और उतनी ज्यादा हार्ड इंक्वायरीज होगी आपके नंबर के ऊपर। तो अगर आपके एक महीने में या एक हफ्ते के अंदर ही चार पांच बैंक अलग-अलग जगह से आपके क्रेडिट स्कोर के लिए वेरीफाई कर रहे हैं या फिर उसका जानने की कोशिश कर रहे हैं, तो डेफिनेटली इसका बहुत बुरा असर होता है आपके क्रेडिट स्कोर के ऊपर। तो आप इसको अवॉइड कैसे कर सकते हैं? जब भी आप अपने क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए जाएं तो आप किसी एक बैंक में ही अप्लाई करें और वेट करें कि वहां से आपका रिजल्ट कब तक आता है, और आपका रिजल्ट जब तक नहीं आता है तब तक आप किसी और बैंक में अप्लाई ना करें। और अगर मान लीजिए आपने एक बैंक में अप्लाई किया भी और वो बैंक से आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गया, तो कम से कम अगले छह महीने तक आप कहीं और अप्लाई मत करिए, आप वेट करिए और छह महीने के बाद आप कोशिश करिए कि अपना क्रेडिट स्कोर को आप बढ़ाएं, अपने इनकम को आप बढ़ाएं और उसके बाद में आप किसी नए बैंक में जाकर अप्लाई करें और डेफिनेटली आपका इस बार क्रेडिट स्कोर या आपका क्रेडिट कार्ड का जो एप्लीकेशन है वो अच्छा हो जाएगा, क्योंकि आपका क्रेडिट स्कोर भी थोड़ा सा बेहतर हो गया है। इस लिस्ट में चौथा है लो इनकम। बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग जब अपने करियर की शुरुआत ही करते हैं, मान लीजिए आपने अभी अभी जस्ट आप कॉलेज से पास आउट हुए हैं, आप लगभग बीस इक्कीस साल के हैं और ग्रेजुएशन के बाद आपको अपनी पहली जॉब मिली है, तो अब अपने एक्साइटेड होके अपने क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करने के लिए आप चले गए हैं। लेकिन क्योंकि इस वक्त हमारे स्टेज में हमारी सबकी इनकम कम होती है, जब भी, जब भी हम लोग अपने करियर की शुरुआत कर रहे होते हैं, तो ऐसे स्थिति में कोई भी बैंक आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं करेगा। वो इसीलिए उनको आपकी नीयत पर शक नहीं है, लेकिन उनको डर इस बात का है कि इस बंदे की सैलरी इस वक्त कम है, तो ये अपने एक्सपेंसेस मेंटेन करेगा कि हमारे लोन की किश्तें भरेगा। तो इसीलिए कई बार आपके जो लोन एप्लीकेशंस हैं क्रेडिट कार्ड को लेकर खास करके, वो इसीलिए रिजेक्ट हो जाते हैं क्योंकि आपकी इनकम या आपकी सैलरी कम है। अब मैं आपको एक मोटा-मोटा पर्सपेक्टिव देता हूँ। मान लीजिए आप किसी बड़े शहर में रहते हैं, जैसे कि मुंबई हो गया, बैंगलोर हो गया, दिल्ली हो गया, तो यहाँ पर आपकी सैलरी मिनिमम मंथली होनी चाहिए पच्चीस हजार रुपए के आसपास। पच्चीस से अट्ठाईस हजार रुपए की तक अगर आपकी सैलरी है तो आप किसी भी क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप थोड़े से छोटे शहर में रहते हैं, मान लीजिए हैदराबाद हो गया, रायपुर हो गया, औरंगाबाद हो गया, इस तरह के आप टायर टू इश टाइप की सिटी में अगर रहते हैं तो आपकी सैलरी होनी चाहिए लगभग इक्कीस से लेके पच्चीस हजार रुपए के आसपास। अब अगर आप और भी छोटे छोटे शहर में रहते हैं, मान लीजिए रायपुर हो गया, मान लीजिए भोपाल हो गया, बिलासपुर हो गया, इंदौर हो गया, टायर थ्री सिटीज के आसपास की मैं बात कर रहा हूँ, तो आपकी सैलरी मिनिमम होनी चाहिए पंद्रह हजार रुपए से लेके बीस हजार रुपए के आसपास। तो अगर आपकी सैलरी इस रेंज में आती है तो डेफिनेटली आपके सिटी में, क्योंकि आपके लिविंग एक्सपेंसेस कम होंगे, जैसे जैसे जितनी बड़ी सिटी में आप जाएंगे उतने आपके लिविंग एक्सपेंसेस बढ़ेंगे, जितने छोटे सिटी की तरफ आप जाएंगे उतने आपके लिविंग एक्सपेंसेस कम होते हैं, वहां पर रेंट कम होता है, खाना सस्ता होता है। तो इस हिसाब से आपका जो क्रेडिट कार्ड का एप्लीकेशन है वो भी रिजेक्ट होता है या अप्रूव होता है on the basis of your income and on the basis of आप कौन सी सिटी में रह रहे हैं। तो आखिरी और सबसे जरूरी चीज जो इंपैक्ट करती है आपके क्रेडिट कार्ड के एप्लीकेशन पर वो होती है आपके मिस्टेक्स जो आप करते हैं आपके क्रेडिट कार्ड के एप्लीकेशन फॉर्म में।
कई बार जब आप फिजिकली भरने के लिए जा रहे हो या फिर आप ऑनलाइन भी क्रेडिट कार्ड का एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हो तो कई बार जल्दबाजी में एक्साइटेड होकर हम लोग कुछ गलतियां कर देते हैं, चाहे वो आपके नाम की स्पेलिंग की गलती हो, चाहे आपके एड्रेस प्रूफ की गलती हो, चाहे आपके केवाईसी की गलती हो, वगैरह वगैरह। ये सारी गलतियां बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं और ये सारी गलतियां आपको अवॉइड करनी चाहिए। और तो और जैसे कि आपका मान लीजिए आपके आधार कार्ड पर बहुत सारे हम लोग जो हैं, हम लोग छोटे शहर से जो आते हैं, हमारे आधार कार्ड हमारे गाँव में हमारे घरों पर बने हुए हैं और हम लोग काम धंधा करने के लिए बड़े शहर में आते हैं। तो अगर आपके आधार कार्ड पर आपके गांव का एड्रेस है और अगर आप रहते हैं शहर में अपने पीजी में या अपने रेंटेड हाउस में, तो अगर आपके पास वहां का एड्रेस प्रूफ नहीं है तो डेफिनेटली आपको कोई भी बैंक क्रेडिट कार्ड का एप्लीकेशन आपका रिजेक्ट कर देगी, क्योंकि कोई भी credit card company physically verification करने के लिए वहां पर आती है आपके एड्रेस पर, और अगर वो आपका एड्रेस ही गलत आपको उनको मिलेगा, पहले स्टेज पर ही अगर आप गलती कर देंगे तो कोई भी बैंक आपको ट्रस्ट नहीं करेगा और आपका क्रेडिट कार्ड का एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा। इसीलिए कहते हैं कि आपका केवाईसी के जितने भी डिटेल्स हैं आप उसको अप टू डेट रखिए अपने करंट एड्रेस के साथ, ताकि आपकी इस छोटी सी गलती की वजह से आपका क्रेडिट कार्ड का एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं होना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में आके बता सकते हैं, हम डेफिनेटली उसके ऊपर एक वीडियो लेकर आएंगे। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर करिए। अगर आप इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे सब्सक्राइब बटन को दबाकर बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप हमारे आने वाले किसी भी अपडेट को मिस ना करें। अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को प्लीज लाइक करें और फेसबुक पर भी आप अपने कमेंट्स ड्रॉप कर सकते हैं। और अगर आप क्रेडिट कार्ड के बारे में और बेहतर सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, क्रेडिट स्कोर को इंप्रूव करने के बारे में जानना चाहते हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं फाइनेंशियल ffreedom App, जिसके ऊपर हमने एक डेडिकेटेड कोर्स बनाया है अपने क्रेडिट कार्ड और क्रेडिट स्कोर को लेकर। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और मिलूंगा मैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। मेरा नाम है Fayaz और आप देख रहे हैं IndianMoney.com।
बाप कहता है मेरे बेटे को नहीं पता है पैसे की कीमत। बेटा कहता है मेरे पिता ने नहीं बनाई है पर्याप्त संपत्ति मेरे लिए। अतीत अतीत है, आप नहीं बदल सकते अतीत को, पर आप निर्माण कर सकते हैं भविष्य का। दस लाख परिवार बना रहे हैं अपना भविष्य फाइनेंशियल ffreedom App के साथ। क्या आप निर्माण करना चाहते हैं? शुरू करें अपनी यात्रा अमीर बनने की फाइनेंशियल ffreedom App के साथ। बुद्धिमान बनो, अमीर बनो।